हर बैक्तिक के जीवन में कुछ इकार ऐसे जरूर होते हैं जिने करना हमेसा असंबो ही लगता है और जब कोई दूसरा बैक्ति आकर उसी असंबो काम को संबो करके दिखा देता है तो हमें लगता है यार यह तो बहुत लखी है दरसल असंबो कार को करने के लिए जितनी कठोर मेहनत क्या हो सकता होती है उतना आपने कभी की ही नहीं कोई भी काम असंबो नहीं होता है बलकि थोड़ा कठीन होता है जब कोई काम इतना कठीन होता है जिसे हम आसाने से नहीं कर सकते तो बस हमें उसे असंबो कहने लगते हैं एई असंबो सब्द जब हमारे दिमाग में बैर जाता है, तो हम फिर प्रयास करना ही बंद कर देते हैं, आपको याद होगा, पहले वंडे क्रिकेट में 300 रण बनाना किसी भी टीम के लिए बहुत बड़ी बात होती थी, अगर किसी टीम ने 300 रण बना दिया, तो उसकी जीत निश्चित हो जाती थी, क्योंकि उस समय में 300 रण का पीछा करना असंबो सा परतित होता था, लेकिन समय बदला, नए लोग आए, पीछ पर रण तेजी से बनने लगे, और आज आज तो वंडे में 300 रण बना कर बहुत आसानी इक सी बात है, अब तो 400 रण बनाने की और प असंबो माना जाता था, जो लोग 12 सतक मार देते थे, ऐसा माना जाता था, कि अब धी दूसरा कोई तो करी नहीं सकता, वो बहुत लग्की इंसान है जिसने 12 सतक मारा, लेकिन हमारे मास्टर ब्लास्टर सचिन पंद्यूकर ने लोगों की इस ब्रहम स्री को तोड़ा, असंबो तो कुछ भी नहीं था, बलकि काम बेहत कठी था, इसलिए इसे असंबो मान बैठे थे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर आपने असंबो मान लिया, अरे कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर आपने प्रयास नहीं किया, कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर करके वो सक्सित दुनिया में च्छा जाएगा और सिर्फ यह बोलोगे वो लग्की है दुनिया में महतनत करने वालों की कमी नहीं है दुनिया में महतनत करने वालों की कमी नहीं है आप नहीं तो कोई और सही असंबो की चक्रविव को कोई आकर चुटकियों में धेर कर देगा असंबो सब्द को अपने मस्तिक से निकाल दीजिए, क्योंकि सब्द आपको आगे बढ़ने से रुखता है, असंबो नाम की चीजी नहीं है, जो चीज आपके लिए असंबो हो सकता, किसी के लिए बहुत सिंपल हो, इसलिए आप अपने मैंड से असंबो सब्द निकाल दीज कर और हर एक काम को कर uniquya हर एक छीज पॉसीबल है इजल चीज पॉसीबल नहीं होती है समभों नहीं होती तो चीज होती ही नहीं डुनिया में एजल आपको वीडियो पसंद आगा है वीडियो को लाइक करना थेंकियो सुमच